नमस्कार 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 दोस्तों, मैं niklesh Jain Hindi ChessBase India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, फीडे ग्रैंड स्विस में भारत के विदित गुजराती और अर्जुन एरिगासी फिलहाल दोनों बेहद शानदार फॉर्म में नजर आ रहे हैं। अर्जुन और विदित छः राउंड के बाद साढ़े चार अंक बना करके संयुक्त बढ़त पर चल रहे हैं। उनके साथ छः और खिलाड़ी हैं, तो अभी मुकाबला जो है वो काफ़ी बाकी है, पाँच राउंड का खेल बाकी है, बहुत कुछ हो सकता है। खैर विदित का संयुक्त बढ़त पर आना इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण इसीलिए भी है कि विदित के पास फ़िलहाल ये एकमात्र ऐसा चांस नज़र आ रहा है जहां से विदित फीडे कैंडिडेट के लिए क्वालिफाई जो है वो कर सकते हैं, क्योंकि जो एक और तरीका है FIDE grand sorry FIDE candidate में क्वालिफाई करने का, फीडे सर्किट, वहाँ पर विदित जो है उन्होंने ज़्यादा टूर्नामेंट्स नहीं खेले हैं, तो वहाँ पर कोई चांस विदित का नहीं बनता है। तो और एक और बात कि पहले ही राउंड में वो हार का सामना करना पड़ा था विदित को, और उसके बाद विदित की जो चौथी जीत है, मतलब बाकी के जो पांच राउंड हुए हैं, चार जीत और एक ड्रॉ आया है, जो कि ग्रैंड स्विस जैसे टूर्नामेंट में बिल्कुल भी आसान बात जो है वो नहीं है, जहां पर बड़े बड़े खिलाड़ियों को उलटफेर का सामना करना पड़ रहा है। तो विदित के सामने थे Niemann Hans मोके, और मेरे चेहरे पे स्माइल क्यों आई नीमन का नाम लेके, वो सब अभी आप जानते हैं, बहुत सारा इतिहास है। तो विदित ने ई फोर खेल के शुरुआत करी, नीमन ने जवाब दिया E five, knight F three, knight C six, bishop B five, Ruy Lopez line हुई यहाँ पर A six, bishop A four, knight F six, तो कैसलिंग कर लिया वाइट ने अपना। तो now bishop E seven, so now rook E one, E four को प्रोटेक्ट करते हुए बी फाइव बहुत स्टैंडर्ड लाइन है, तो बिशप आता है बी थ्री पे और ब्लैक भी अपना कैसलिंग यहाँ पर कर लेता है। ओके, अब विदित यहाँ पे जो लाइन चुनते हैं वो इमीडिएटली जो ये A four, A six, B five का स्ट्रक्चर है, इसको इमीडिएटली जो है वो चैलेंज करते हैं, चुनौती करते हैं कि हम इसको अभी तोड़ने वाले हैं। Okay, bishop B seven, white कर ब्लैक कंटिन्यू करता है। तो नाउ विदित खेलते हैं यहाँ पर D three, D six, bishop D two, queen D seven, और यहाँ पर विदित खेलते हैं एच थ्री मूव। ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि आ, वो किसी भी तरह से जो है यहाँ पर नाइट जी फोर वगैरह अलाउ नहीं करना चाहते हैं। ओके, नाइट जाता है डी एट पर यहाँ पर, और यहाँ पर ब्लैक जो है वो इस नाइट को रीलोकेट करना चाहता है, नई जगह पे ले जाना चाहता है, बाया ई सिक्स, यहाँ पर एफ फोर और डी फोर पे भी आ सकता है। खैर विदित यहाँ पर खेलते हैं सबसे पहले A B five, A B five, rook into eight, bishop into eight, knight C three अपना डेवलप करते हैं, बी फाइव के पॉइंट पे एक प्रेशर रखते हैं। नाइट यहाँ पर ई सिक्स आता है जो कि नीमन हंस का प्लान था, और यहाँ पर विदित सरप्राइजिंगली जो है इस नाइट को मार देते हैं, जो कि काफ़ी एक अच्छा एंड गेम का यहाँ पे कैलकुलेशन है। रीज़न ये है कि फिलहाल की स्थिति में जब तक कि ये सॉलिड स्ट्रक्चर है, ये जो बिशप है ये काम नहीं कर रहा है। दूसरा, Because of dark colour पे पॉन्स हैं, ये दूसरा बिशप भी काम नहीं कर रहा है। तो करंट की जो पोजीशन है उसमें नीमन हंस के दोनों जो बिशप है वो काम नहीं कर रहे हैं। और इस दौरान अगर विदित बोर्ड पर कुछ अच्छी बढ़त बना लें, और जो उनके पास एक इंटरेस्टिंग आइडिया था, सबसे पहले उन्होंने बी फोर किया। अब ये बी फोर इंटरेस्टिंग इसलिए था क्योंकि बी फोर करके उन्होंने बी फाइव को यहाँ पे फिक्स कर दिया, मतलब ये पॉन यहीं पर रहने वाला है। बिशप आता है बी सेवन, तो अब यहाँ पे विदित पहले खेलते हैं क्वीन ए वन। ये भी इंपॉर्टेंट था क्योंकि उनको दिख रहा था कि रुक आएगा, बट आइडिया ये था कि रुक एट पे जाएंगे क्वीन बी टू। अब अपोनेंट ने एच सिक्स किया तो अब आ गए रुक ए वन। अब वो चाहते थे कि ये रुक भी एक्सचेंज हो, वही हुआ रुक A one queen A one. अब यहाँ पर नीमन खेलते हैं किंग एफ सेवन, जो कि थोड़ा सरप्राइजिंग था, मतलब नेचुरल दिखता है कि किंग एच सेवन जाना चाहिए, बट वो किंग एफ सेवन आए, टुवर्ड्स द सेंटर आए, विदित क्वीन ए सेवन गए और उन्होंने इस बिशप पर अटैक किया। ओके, यहाँ पर नीमन ने अपने बिशप को सी सिक्स से बचाया, और ना सिर्फ सी सिक्स से बिशप को बचाया बल्कि यहाँ पर इस पॉन पर जो है वो सपोर्ट लगाया। अगर आप ध्यान से देखोगे बोर्ड पर तो आपको साफ दिखेगा कि जो वाइट का जो क्वीन है वो डेफिनेटली ब्लैक के क्वीन से ज़्यादा एक्टिव है। और पहली बात तो वो एक्टिव क्वीन है और ब्लैक का क्वीन पैसिव क्वीन है, क्योंकि आप बचा रहे हैं और वो अटैक कर रहा है। दूसरा, यहाँ पर कुछ ऐसी वीकनेस थी वाइट ब्लैक की जहाँ पे ब्लैक थोड़ा सा स्ट्रगल कर सकता था, जैसे कि बी फाइव का पॉइंट इस पर कभी भी जो है ब्लैक अटैक करने वाला था। तीसरा एक और जो बात थी कि Space Advantage, जो जगह है अगर आप देखें मोहरों के बीच में तो ब्लैक के पास जगह काफ़ी कम है, मतलब ज़्यादा लोग हैं और कमरा जो है वो छोटा है वहाँ पर। ओके, तो विदित ने किया क्वीन ए फाइव। अब विदित की नज़र में दो पॉन थे, एक ये और एक ये, और उसके इर्द गिर्द ही थोड़ा सा मैच यहाँ पे चल रहा था। किंग जी एट खेला, पहले तो उन्होंने कुछ नहीं किया, रिस्पॉन्स ही नहीं किया, मतलब एक प्रकार से, जो कि किंग जी एट इन्होंने खेला bishop E three. Now king H seven, उनको रियलाइज हुआ कि किंग को एफ सेवन पर ज़्यादा रोल है नहीं, तो ये दो तीन चालें जो है नीमन की यहाँ पे ख़राब हुई, लेकिन चूंकि पोजीशन क्लोज है अभी तो इतना अफेक्ट पोजीशन पर जो है वो पड़ नहीं रहा। तो बिशप ए सेवन खेला विदित ने अभी, और बिशप विदित का आइडिया था कि अभी सी सेवन के पॉन पर जो है थोड़ा प्रेशर यहाँ पे डाला जाए। बिशप डी एट खेला, डिफेंड किया, क्वीन ए सिक्स किया विदित ने, अभी सी सिक्स पे नजर है ताकि आपका क्वीन टाइट डाउन है। इन्होंने बिशप ई सेवन खेला, रिपीटेशन करने की कोशिश की, विदित ने खेला bishop B eight, so now king G eight वापस लेके आना शुरू हुए, नाइट बी वन। अब विदित का आइडिया इस नाइट को रीलोकेट करना था एक्चुअली में, आइडिया ये है कि इस नाइट को इम्प्रूव करके यहाँ तक पहुँचाया जाए। तो फिलहाल तो ये आइडिया कुछ यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ जाने का था प्लान। नाइट एच फाइव किया यहाँ पे नीमन ने, और यहाँ पर आते आते पोजीशन जो है विदित की ऑलरेडी इंप्रूव होना शुरू हो चुकी थी, क्योंकि उनके प्लान ज़्यादा अच्छे थे। उन्होंने जी थ्री किया, नाइट को स्टॉप किया, बिशप डी एट जाता है तो now knight B D two, वही अपने प्लान को कंटिन्यू किया, क्वीन ई एट यहाँ पर। सो ये अब ये वो पोजीशन था जहाँ पर विदित को थोड़ा रियलाइज़ हुआ कि शायद नीमन जो है वो क्वीन साइड से कुछ काउंटर प्ले जो है वो क्रिएट करने की किंग साइड से कोशिश यहाँ पर कभी ना कभी कर सकते हैं। अभी आगे क्या हुआ यहाँ पे देखते हैं। खैर इन्होंने खेला यहाँ पर किंग एफ वन, तो now knight F six.
किंग आया ई वन, तो ना वो खेलते हैं किंग एच सेवन। अब ये किंग एच सेवन बड़ा इंटरेस्टिंग मूव था क्योंकि अब उनको रियलाइज़ हुआ कि इस बिशप को, क्वीन को फ्री रखने के लिए नाइट को यहाँ से यहाँ लाना पड़ेगा, पर फिर ये बिशप बंद हो जाएगा। तो खैर इन्होंने खेला किंग ई टू यहाँ पे, so now queen D seven, यहाँ पे king D one, knight G eight. अब वो था कि ये भी सी सेवन भी आप नहीं छोड़ सकते थे, तो वो कभी भी उस पर भी अटैक हो सकता था। तो पहले वो उन्होंने पूरा इंतजाम किया, नाइट बी थ्री आया, नाइट ई सेवन, अभी उन्होंने सपोर्ट कर दिया सी सिक्स के बिशप को और क्वीन को फ्री करने की कोशिश की। तो अब विदित ने खेला knight A five, queen E eight. यहाँ तक आते आते विदित का जो टाइम है वो काफ़ी लो हो गया था। अगर मेरे ख्याल से यहाँ पे टाइम और थोड़ा सा ज़्यादा होता तो शायद मैच ज़्यादा जल्दी ख़त्म हो सकता था। किंग ई टू वगैरह विदित ने खेला यहाँ पे, जैसे कि किंग ई टू, यहाँ पर अब इन्होंने किया डी फाइव। फाइनली भाई ब्लैक है, आप कब तक सामने वाले को बांध के रखोगे हाथ, कभी ना कभी तो हाथ खोलेगा, और यही शायद विदित इंतजार कर रहे थे। कभी कभी विदित की एक क्वालिटी भी रहती है, वो प्रेशर डाल के गलतियाँ कराते हैं। नाइट डी टू किया विदित ने यहाँ पे, so now queen H five check, Vidit खेलते हैं किंग ई वन। यहाँ पे आप क्वीन जो है वो एच थ्री वगैरह जो है वो नहीं मार सकते हो, आप देख सकते हो because of knight C six. तो पहले आपको बिशप को ठीक करना था, उन्होंने बिशप डी सेवन किया। विदित खेलते हैं क्वीन बी सेवन। ये वो पोजीशन था जहाँ पे आ, इन्होंने मारा डी फोर, जिसको ये ब्लंडर था। इसकी जगह बिशप को पीछे हटाया जा सकता था। रीज़न क्या था मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर ब्लैक खेले बिशप सी सेवन तो वाइट खेलेगा क्वीन एच थ्री। यहाँ पर अगर आप बिशप ई एट मारने जाओगे तो वाइट ब्लैक खेलेगा, सॉरी ब्लैक खेलेगा बिशप एच फाइव, और उसके बाद यहाँ पे परपेक्चुअल आप, आप अगर बिशप ई सेवन खेलेंगे तो क्वीन एच वन चेक, अगर आप नाइट एफ वन आते हैं तो क्वीन एफ थ्री, और एक्चुअली वो पोजीशन बहुत ही डेंजरस है। इवन मतलब कंप्यूटर इक्वल बता रहा है बिकॉज क्योंकि आप सेक्रीफाइस करेंगे, बिशप जी फोर आएगा, देन किंग डी टू भागेगा, then queen D one check, then king C three, queen A one. But सोचने में ये डेंजरस है, मतलब राजा को आप ऐसे प्रैक्टिकली गेम में ऐसा नहीं सोचोगे कि राजा इतना कैलकुलेट करके राजा यहाँ से वहाँ भाग रहा है, तो डेफिनेटली विदित वहाँ पे सही संभल के खेल रहे थे। तो क्वीन बी सेवन, इन्होंने मारा D four, D four, now queen into H three यहाँ पर खेलते हैं नीमन, और अब विदित खेलते हैं बिशप सी सेवन, यहाँ पर आती है क्वीन एच वन चेक। अब आप देखिए कि वो जो बिशप हमने वो वेरिएशन में देखा था कि वो बिशप यहाँ से यहाँ घूम रहा था, ये बिशप फिलहाल यहीं पर डी सेवन पर रखा था और काम नहीं आ रहा था। Queen H five check, so knight F three, और ये पोजीशन आते आते विदित ऑलरेडी प्लस पोजीशन पे आ गए थे। जैसे यहाँ पे अब ये मारने जाएँ अगर मान लीजिए, तो यहाँ पे प्रॉब्लम यही है कि आपका बिशप मर रहा है, बिशप हटाएंगे तो नाइट मर रहा है, पीछे जाना पड़ेगा तो ई फाइव का पॉन भी मरना तय है। तो इसीलिए उन्होंने क्वीन ई एट डायरेक्ट खेला, नाइट ई फाइव हुआ यहाँ पर, और आप देख सकते हैं ये position Vidit already pawn up हो चुके थे, बी फाइव का पॉन भी हैंगिंग था, यहाँ पर bishop C eight, queen A seven, यहाँ पे नाइट जी सिक्स। तो विदित ने यहाँ पे ना बिशप डी एट खेला, यहाँ पे नाइट पीछे आना ज़्यादा अच्छा होता, खैर bishop D eight, knight E five, और यहाँ पर ये गुड मूव था, एक बिशप एफ सिक्स खेल सकते थे, ये विनिंग होता, queen H four king D two. But Vidit ने क्वीन सी सेवन खेला क्योंकि विदित ऑलरेडी यहाँ पर आते आते दोनों खिलाड़ियों का टाइम जो है, अब नीमन हंस भी जो है टाइम प्रेशर में आ गए थे। आ, मतलब पंद्रह मिनट था, वैसे बोला जाए तो काफ़ी होता है। किंग डी टू, और यहाँ पर नीमन को खेलना चाहिए था बिशप डी सेवन एनालिसिस में जो समझ में आता है, ताकि आप ये जो मेटिंग थ्रेट क्रिएट हो सकती है बिशप एफ सिक्स से पिनिंग की वजह से, वो ना हो। खैर उन्होंने खेल दिया यहाँ पर इस पोजीशन में knight F three check, king C three गया और उसके बाद उन्होंने खेला क्वीन एच वन। यहाँ पे भी बिशप जो है वो ए सिक्स शायद खेल सकते हैं, बट एनी वे बिशप मर रहा है वहाँ पे, तो उन्होंने अलाउ किया। खैर विदित ने यहाँ पे चुपचाप जो है किंग बी टू खेल दिया। इन्होंने खेला नाइट डी टू, और अब विदित ने ऑलरेडी कैलकुलेट कर लिया था कि मैच विनिंग है। उन्होंने बिशप एफ सिक्स खेला, अभी मेट लगी हुई थी और वो मेट को रोकने के लिए कोई ऑप्शन था नहीं। Queen B one check, king गया यहाँ पर A three, but queen C one check, and after bishop B two यहाँ पर नीमन हंस ने रिजाइन कर दिया। तो अगर आप जाएंगे यहाँ पे कुछ पीछे की मूव्स देखने के लिए तो मेन था ये, ये, ये मेरे ख्याल से लास्ट मोमेंट था जब इन्होंने नाइट से चेक दिया। यहाँ पर बिशप डी सेवन जो है वो इंटरेस्टिंग मूव था, ताकि जो अटैक है यहाँ पे डेफिनेटली एफ फोर आ रहा है, but after F four knight F three check जो है वो आएगा, फिर king C three and then queen H one यहाँ पे काम कर रहा था, बिकॉज यहाँ पे अगर आप ये मारने के लिए जाते हैं तो क्वीन ए वन के बाद इवन आपका खुद का गेम जो है वो यहाँ पे लॉस हो सकता है, क्योंकि आप यहाँ नहीं खेल सकते हैं बिकॉज आप चेक से आपका क्वीन मर रहा है, तो किंग आपको अंदर खेलना पड़ेगा, तो वो एक्चुअली में माइनस पोजीशन बन जाता है। तो इसीलिए ये गेम ऐसे बच सकता था। खैर प्रेशर में नीमन ने गलती करी और फिर विदित ने जो है वो बेहतरीन फिनिश करते हुए यहाँ पर मैच जो है वो अपने नाम कर लिया। तो एक बढ़िया मुकाबला था, इससे आप सीख सकते हो कि कैसे आप प्रेशर डाल के गलतियां कराते हो किसी से, धीरे धीरे पोजीशन को इंप्रूव करना, पहले नाइट को इंप्रूव किया, बिशप को इंप्रूव किया, क्वीन को पहले इंप्रूव कर लिया था, फिर किंग को इंप्रूव किया। तो आप देख सकते हो कि उसी दौरान सामने वाले ने जो है गलती करी, क्योंकि उसको आप कब तक बंद के रहेंगे। और ये रणनीति विदित कई बार अपनाते हैं। एक और जीत, उम्मीद करते हैं कि विदित का ये शानदार प्रदर्शन जो है इस टूर्नामेंट में जारी रहेगा। और आपको अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India. ChessBase India के लिए मैं niklesh जैन, जय हिंद दोस्तों।